बॉडी क्लॉक आज हम एक ऐसी घड़ी के बारे में बात करने वाले हैं जो हमारी बॉडी के अंदर होती है और हमारी ज़िंदगी की टिक-टिक को नियंत्रित करती है। हम जानते हैं कि हमारी बॉडी में तमाम चीज़ें टाइम्ड होती हैं। कई चीज़ों की टाइमिंग को हम महसूस भी कर सकते हैं, जैसे कि भूख लगने की टाइमिंग, पॉटी जाने की टाइमिंग, नींद की टाइमिंग, दिल के धड़कने की टाइमिंग, सांस की टाइमिंग वगैरह वगैरह। तो हमारे शरीर की ये जो हज़ारों कॉम्प्लेक्स गतिविधियाँ हैं, इनकी सिंक्रोनिसिटी को मेंटेन करती है बॉडी क्लॉक। अब अगर बॉडी क्लॉक को कुछ हो जाए तो फिर गड़बड़ हो सकती है, बीमारियाँ हो सकती हैं, एजिंग प्रोसेस एक्सेलरेट कर सकती है और जान भी जा सकती है। सोचो अगर टाइम पे करंट ना पहुँचे तो कार्डियक अरेस्ट हो सकता है, मेमोरी वाइप आउट हो सकती है। तो आइए हम बॉडी क्लॉक को समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम ब्रॉडर सेंस में देखें तो बॉडी क्लॉक हमारी पूरी लाइफ को रेगुलेट करती है और अगर सूक्ष्म रूप में देखें तो हर मिनट हर सेकंड होने वाली गतिविधि को। तो बॉडी क्लॉक का वो सिस्टम जो पूरे एक 24 घंटे को नियमित करता है, टेक्निकली Circadian Rhythm कहलाता है। और हमारे शरीर में छोटी-छोटी कई घड़ियां होती हैं, लेकिन एक मास्टर क्लॉक होती है ब्रेन में ऑप्टिक नर्व के पास में। तो जो छोटी घड़ियां हैं वो सभी इस मास्टर क्लॉक के साथ अपना टाइम सेट करती रहती हैं। और ये जो मास्टर क्लॉक है ये लाइट के लिए सेंसिटिव होती है और सोलर लाइट इसको सेट, सेट करती है और आर्टिफिशियल लाइट इसको विचलित कर सकती है। और आजकल प्रॉब्लम ये हुई है कि हमारा जो आर्टिफिशियल लाइट का एक्सपोजर है ये बहुत बढ़ गया है और नेचुरल लाइट का एक्सपोजर घट गया है, मेनली तीन वजहों से। एक तो ये है कि कुछ लोगों की ये आदत बन गई है कि वो रात में देर तक जागते हैं और फिर सुबह देर तक सोते रहते हैं। दूसरा ये है कि आजकल बिल्डिंग्स काफ़ी ऐसी बन रही हैं जिनमें नेचुरल लाइट कम जाती है और दिन में भी आर्टिफिशियल लाइट का इस्तेमाल करना पड़ता है। और तीसरी बात यह है कि बहुत सारी ऐसी डिवाइसेस आ गई हैं जो हमारी आँख के सामने रहती हैं और लाइट इमिटिंग है, जैसे कि टेलीविज़न, कंप्यूटर, टच स्क्रीन वगैरह। तो इन सब की वजह से कई लोगों की बॉडी क्लॉक गड़बड़ हो रही है और बॉडी क्लॉक गड़बड़ होने से कॉन्स्टिपेशन से लेकर कार्डियक अरेस्ट तक की प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तीन ऐसी बीमारियां हैं जिनका बड़ा कनेक्शन मिला है बॉडी क्लॉक के साथ और ये हैं थायराइडिज्म, हार्ट डिसीजेस और कैंसर। हाइपोथायरॉयडिज्म की बात करें तो ये तो पूरी की पूरी बीमारी ही बॉडी क्लॉक की है और ये बीमारी पहले बहुत कम लोगों को होती थी, आजकल बहुत लोगों को होती है, टीनेज में ही हो जाती है और लेडीज़ को ज़्यादा हो रही है क्योंकि वो इनडोर ज़्यादा रहती हैं। इसी तरीके से जो लोग शिफ्ट में काम करते हैं उनको कैंसर और हार्ट डिजीज़ होने की संभावना पाँच गुना तक बढ़ जाती है। तो ये ज़रूरी है कि हम अपनी बॉडी क्लॉक को दुरुस्त रखें और इसको दुरुस्त रखना मुश्किल नहीं है। बस हमें करना यह है कि आर्टिफिशियल लाइट का एक्सपोजर कम करना है और नेचुरल लाइट का एक्सपोजर बढ़ाना है। और ऐसा करने के लिए हमें चाहिए कि हम 10 बजे तक सो जाएं और सुबह 6 बजे तक उठ जाएं। हाँ, ये ध्यान भी रखना चाहिए कि सोने के दो घंटे पहले से जितनी भी लाइट इमिटिंग डिवाइसेस हैं, टच स्क्रीन वगैरह हैं, उनका इस्तेमाल करना बंद कर दें।
और सुबह और शाम को कम से कम एक एक घंटे आउटडोर रहना चाहिए बगैर चश्मा पहने हुए, ताकि नेचुरल लाइट हमारी आंख में जा सके और हमारी मास्टर क्लॉक को सेट कर सके। बॉडी क्लॉक ठीक करना मुश्किल नहीं है, लेकिन कुछ लोगों को मुश्किल आ सकती है। ऐसे लोगों को जिनकी आदत बन गई है दिन में सोने की और रात में जागने की, और ऐसे लोगों की जो शिफ्ट में काम करते हैं, उनकी मजबूरी ये है कि उनको रात में जागना पड़ता है। तो मेरा कहना है कि कोई भी कारण हो, चाहे आपको आदत बदलनी पड़े, जगह बदलनी पड़े, नौकरी बदलनी पड़े, लेकिन आप बॉडी क्लॉक के साथ खिलवाड़ मत करिए। कुछ लोगों को ये लग सकता है कि अगर हम लगातार रात में जागेंगे और दिन में सोएंगे तो हमारी बॉडी अडाप्ट कर जाएगी। ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि बायोलॉजिकल चेंजेस होने में काफ़ी जनरेशन्स और हज़ारों साल का वक्त लगता है। हमें ये समझना चाहिए कि आफ्टर ऑल लाइफ स्पान भी एक टाइम स्पान है और टाइम पुअर होना मनी पुअर होने से ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है। तो हमें चाहिए कि हम अपना टाइम रिक्लेम करें और अपनी बॉडी क्लॉक की टिक टिक को दुरुस्त रखें।